हेलो फ्रेंड्स, आपका Reena Kitchen Recipes में फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं तिल और मूंगफली की बर्फ़ी की रेसिपी लेके आ गई हूँ, जिसे बनाना भी बहुत आसान है और खाने में भी बहुत स्वादिष्ट होती है और ये बिल्कुल कड़क नहीं होती है। इसे बिना दांत वाले भी लोग जो हैं वो भी खा सकते हैं, जो बूढ़े लोग हैं वो भी। तो तिल को हमने साफ़ करके अच्छी तरह से ले लिया है, क्योंकि तिल में थोड़ी कंकड़ भी आ जाती है कभी-कभी। और थोड़े से मैंने काले तिल का भी इसमें यूज किया है, मतलब दो चम्मच। और मैंने इसे हल्का रोस्ट कर लिया है, देखिए इस तरह से। और काले वाले तिल जो है बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहे तो डालें, चाहे ना मन हो तो इसे आप छोड़ भी सकते हैं, स्किप भी कर सकते हैं। और देखिए इसे बहुत ज़्यादा नहीं भुनना है, हल्का भुनने के बाद इसे अब हम एक मिक्सी का जार लेंगे और इसमें हम दरदरा पाउडर बनाएंगे। बहुत फाइन नहीं करेंगे, सिर्फ दरदरा रखेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो इसे एक लाइक ज़रूर दे दें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। देखिए मैंने दरदरा इसे पीस लिया है और एक बाउल में हम डाल लेंगे दरदरा पीसने के बाद। और थोड़ी सी मैंने रोस्टेड मूंगफली ली है, पहले से मैंने भून के रखी थी, तीन से चार चम्मच करीब है ये। ज़्यादा मूंगफली मैं नहीं डाल रही हूँ, तीन से चार, आप इसकी मात्रा को बढ़ा घटा भी सकते हैं। और इसे हम दरदरा इसको भी हम पीस लेंगे। पीसने के बाद हम मिला लेंगे तिल में और इसे हम ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं जब तक पूरी तरह वो ठंडा हो जाए। और इधर हम चीनी की चाशनी तैयार करेंगे। ये चाशनी एक तार या दो तार की नहीं होगी, सिर्फ शहद जैसी चिपचिपी होगी। तो मैंने अढ़ाई सौ ग्राम तिल में डेढ़ सौ ग्राम मैंने चीनी लिया है। आप थोड़ी सी चीनी की मात्रा कम या बेसी कर सकते हैं अगर आप मीठा ज़्यादा पसंद करते हैं तो। और इसे हम शहद जैसा चिपचिपा होता है ना, जैसे हाथ में थोड़ी तेल तेल जैसी लगती है, उस हिसाब से हम इसको बनाएंगे। इसे एक तार या दो तार की चाशनी हमें नहीं बनानी है। इसे अब हम मेल्ट होने देते हैं। बनाने में बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है।
लगातार हम चम्मच से चलाते रहेंगे। और इधर देखिए हमारी तिल और मूंगफली जो है एकदम ठंडी हो चुकी है। तो इसी जगह पर हम एक कटोरी मिल्क पाउडर डालेंगे और अच्छी तरह से हाथ से मिक्स कर देते हैं। इसी में ठंडा होने पर ही हम मिल्क पाउडर मिक्स करेंगे। इससे इसका स्वाद और भी बढ़ के आता है मिल्क पाउडर में डालने से। अब हम छू के देखते हैं कि हमारी चाशनी जो है पूरा तरह तैयार है या नहीं। देखिए, हल्का सा तार बन रहा है, हल्का चिपचिपा, बस हमें ऐसे ही चाहिए। अब इसमें हम सारे मिश्रण को डाल देंगे। अच्छी तरह से चम्मच से हम चलाते रहेंगे। और जब तक चलाएँगे, जब तक एक हाथ में लेने पर गोल ना बन जाए और और जो हमारा तिल और मूंगफली है, कढ़ाई को छोड़ ना दे। लगातार चलाते रहेंगे कि नीचे चिपके भी ना। इसमें अब हम थोड़ी सी नारियल की बुरादा दो चम्मच करीब डाल दे रही हूँ, जिससे इसका टेस्ट और अच्छा लगे। सारे मिश्रण को हम अच्छी तरह से जब तक हाथ में हम लेके देखेंगे गोल गोल नहीं बन जा रहा, तब तक हम अच्छी तरह से चलाएँगे और मिक्स करेंगे। अब एक चम्मच हम इसमें देसी घी डालेंगे, एक से डेढ़ चम्मच। देखिए अब कढ़ाई छोड़ने लगी है हमारी मिश्रण।
हाथ में हम लेके देखते हैं। देखिए, अब अच्छी तरह से बंध जा रही है। ये देखिए, अब अच्छी तरह से गोल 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 देखिए हाथ में हो जा रही है। इसका मतलब है कि अब हम थाली में इसे हम निकाल सकते हैं और जमने के लिए परफेक्ट हो गई है। थाली को मैंने ही पहले से ही तेल लगा के तैयार कर लिया था। थाली में हल्का सा तेल या घी लगा के तैयार चिकना कर ले, उसके बाद पलटी करें। अब एक चम्मच के सहायता से हम बराबर करके फैला लेंगे इस तरह से। आप चाहे तो इस मिश्रण से लड्डू भी बना के तैयार कर सकते हैं। अब इसे बिल्कुल ठंडा होने के लिए छोड़ दीजिए। ठंडा होने के बाद देखिए इसमें हम मैंने इस तरह से इसे काट लिया है। ये देखिए मैंने स्क्वायर शेप में काटा है। आप इसे बर्फ़ी का शेप भी दे सकते हैं, जैसा मन आप उसी तरह से काट लीजिए। और ये बहुत ही सॉफ्ट है खाने में, तो बिल्कुल ही कड़क नहीं है। ये देखिए इस तरह से मैंने सारे पीसेस को कट कर लिए हैं। अगर मेरी रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगी, ये देखिए इस तरह से हम चम्मच से निकालते जाएँगे। अच्छे लगे तो इसे एक लाइक ज़रूर दे दीजिएगा और अपने फ्रेंड सर्कल में ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर कर दीजिएगा। लीजिए तिल मूंगफली की बर्फ़ी बन के तैयार है।
तो फ्रेंड्स, हमारी तिल की बर्फ़ी बनके तैयार है। बहुत ही स्वादिष्ट बनी है। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करिए और एक बिल्कुल ही कड़क नहीं होती है, बहुत ही सॉफ्ट होती है। खाने में मुंह में जाते ही घुल जाएंगी, जिसके दांत नहीं है वो भी खा सकते हैं। बहुत ही स्वादिष्ट सी बर्फ़ी बनी है। देखिए आपने, मैंने इसे स्क्वायर शेप में काटा है, आप जैसे भी काट सकते हैं। अगर मेरी रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगी तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा मेरे चैनल को और एक लाइक ज़रूर दीजिएगा। Thank you for watching friends.